नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है शिवांस और आप देख रहे हैं पैसा बचाओ दोस्तों आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि कैसे आप अपने खुद के लिए एक डाइट प्लैन बना सकते हैं और क्यों यह आपके लिए जुरूरी है जैसे कि आप देख सकते हैं कि यूट यहां सबसे पहले आपको अपना BMR पता करना है BMR का मतलब है Bessel Metabolic Rate यह आपको app download करनी है यहां पर आपको अपना height, weight, age और gender डालना है तो यहां से आपका BMR आ जाएगा तो आपने BMR को multiply करना है 1.2 से अगर आप exercise नहीं करते अगर 1.375 से करना है अगर आप हफते में 1 से 3 बार exercise करते हैं और 1.55 से करना है अगर आप हफते में 4 से 5 बार exercise करते हैं और 1.725 से multiply करना है अगर आप हफते में 6 से 7 बार exercise करते हैं तो जैसे कि मेरा BMR यहां पर आया है 1800 तो मैं हफते में 6 बार exercise करता हूं तो इससे multiply करना 1.725 से तो जो मेरा daily caloric requirement है वह है 3105 तो 3105 मेरी normal calories required है अगर मैं यह लूँगा तो ना तो मेरा fat loss होगा ना तो muscle gain होगा मैं जैसा हूँ वैसा ही रहूंगा तो अब बात करते हैं गोल पे तो यहां पर दो गोल लोगों के होते हैं तो muscle gain तो दूसरा fat loss तो अगर आपने muscle gain करना है तो यह आपकी daily calories requirement आपने निकाली उपर से जैसे कि मेरे 3100 आई तो उसमें अगर आप 300 calories add करने दिन की तो आपका 300 ग्राम muscle gain होगा हफते में यहां fat आपका gain नहीं होगा प्योर आपका muscle gain होगा वही अगर आपको normal gaining करनी है तो यहां पर 500 calories डाल सकते हैं इससे आपका एक हफते में एक pound weight बढ़े जाएगा जिसमें 80% muscle होगा 20% fat होगा और अगर आपको dirty bulking करनी है जैसे कि बोल सकते हैं कोई कोई बहुत पतला है उसे फरक नहीं पड़ता कि उसे fat gain करना है जाब muscle gain करना है वह बस अपना weight बढ़ाना चाता है तो यहां पर 1500 calories add कर सकते हैं तो उसमें आपका हफते का 1-2 kg weight बढ़ जाएगा जिसमें 50% muscle होगा 50% fat होगा तो इस तरह आप पता कर सकते हैं कि आपको calories कितनी requirement है थबसे पहले आपने अपनी daily calories निकालनी है कितनी है और उसके बाद आपने अपने goal के हिसाब से वहाँ पर add या minus कर लेनी है तो भी muscle gaining के बारे मैंने आपको बताया है जिसमें हमें add ही करनी है अब मैं आपको fat loss के बारे में बताऊंगा तो उसका funda कर लेता हूं तो वहां पर मेरा एक pound हफते का कम होगा जिसमें 80% fat fat 20% muscle होगा और अगर extreme fat loss करना है बहुत कोई मोटा है फरक नहीं पड़ता कि muscle जा रहा है या fat जा रहा है सिरफ weight करना है 1500 calories हम minus कर सकते हैं जिससे कि 60% muscle जाएगा 40% fat जाएगा पर इससे होगा कि हफते का 1-2 kg कम हो जाएगा तो यहां से आपको पूरा पता चल गया है कि calories कितनी आपके required है सबसे पहले आपको BMR के थुरू आपको निकालना है कि daily calories कितनी है fat loss या muscle building के हिसाब से आपने set करना है कि आपको कितनी calories दिन की बढ़ानी है गटानी है तो उससे आपको पता चल जाएगा कि calories कितनी लेनी है जैसा कि जो मेरा हिसाब है मुझे 3600 calories जब भी दिन की लेनी है अगर मुझे muscle gain करना है तो अब बात करते हैं calories की तो एक ग्राम protein में होती है four calories एक ग्राम काब में होती है four calories और एक ग्राम fat में होती है नाइन calories तो अब हमें पता करना है की काब प्रोटीन और fat का ratio क्या लेना है तो muscle building और fat loss दोनों के लिए अलग है सबसे पहले आते हैं muscle gain पे तो muscle gain पे हमने 50% काब लेनी है 30% protein लेनी है 20% fats लेनी है जैसे कि जो मेरी calories requirement आपको मैंने बताया 3600 है तो उसका मैं अगर 50% निकालू तो 1800 calories मुझे काब से लेनी है अब मैंने आपको बताया था कि 1 gram काब में 4 calories होती है अगर मैं इसे 4 से डिवाइट करूंगा तो 450 grams मुझे मतलब दिन की काब्स लेनी है अब मैंने 30% यहां protein निकाल लिया 30% of 3600 तो यह आगया 1080 calories मुझे protein से लेनी है अब 1 gram protein में भी 4 calories होती है इससे मैं 4 से डिवाइट करनू तो पता चल जाएगा कि 270 gram मुझे प्रोटीन लेना है और अब मैं 20% अगर 3600 का निकाल हूँ जो कि है fat तो 720 calories मुझे fat की लेनी है तो मैं जैसे कि बताए 1 gram fat में 9 calories होती है तो मैंसे गर 9 से डिवाइट करूंगा तो मुझे पता चल जाएगा कि 80 gram मुझे fat लेना है और अब करें fat loss की बाद तो fat loss में जो carb protein ratio है वो इस तरह है 30% carbs, 50% protein and 20% of fats तो जैसे कि calories requirement इसमें मेरी कम हो जाती है तो यहां पे होगी है 2600 calories जिसे 3100 सा तो उससे मैंने 500 minus कर ली muscle gaining में मैंने 500 plus की सी तो यहां पे होगी है 2600 तो इसका 30% carb मैंने निकाला तो 780 calories मेरी carbs से आनी है यानि कि 195 gram of carbs protein मेरी 50% है यानि कि 1300 calories from protein मतलब कि 325 grams of protein fat जो है वो है हमारा 20% जो की हो गया 520 calories जो की grams में हो गया 58 grams तो इस तरह से आपको पता चल जाएगा कि आपको दिन में कितना protein चाहिए कितना carb जिए कितना fat सी है तो example के तोर में muscle building पे मेरा आ चुका है कि 270 gram मुझे protein चाहिए 450 gram मुझे काब चाहिए और 70 grams मुझे fat चाहिए तो मैं उसको six meals पे डिवाइड का सकता हूं कि मुझे हर मीर में 40 gram 45 gram protein ले सकता हूं 75 gram काब ले सकता हूं और fat 12 grams ले सकता हूं तो यहां आपको एक बाद का ध्यान रखना है चाहिए आप fat loss में हैं चाहिए muscle building में हैं जो आप protein post workout ले रहे हैं जैसे कि अगर आप 30 gram after exercise protein ले रहे हैं तो जो आपको protein intake daily का है उससे आपको वो कम करना है जैसे उपर 270 grams मेरा protein intake daily का आया था तो 30 grams में यहां से कम कर रहा हूं और 240 gram वो बसता है तो 240 gram बसता है काव आपको उतना ही रहेगा फैट आपको उतना ही रहेगा तो उससे हमने 6 meal में फिर divide कर लेना है तो आपको पता चल जाएगा चाहिए fat loss पे हो चाहिए muscle building पे हो कि आप हर एक meal में कितना protein सी है कितना काव सी है कितना fat सी है अब इसके वाद अगा आपने अपना diet plan कैसे design करना है उसके लिए आपको ज़्यादा कुछ करने की जूर्ट नहीं है आप गुरुमान का कोई भी एक muscle grading या fat loss program डाउनलोड कर सकते हैं जैसे आप एक meal देख रहे हैं उसमें 40 gram protein है 60 gram carbs है 11 gram fat है तो यहां से आपको जो protein carb और fat है हर meal में अपने according set करना है उसके लिए आप जो इनकी recipe है उसमें थोड़ा सा add और कम कर सकते हो जैसे अगर यहां पे odd का one cup है तो यहां पे one and half cup कर सकते हो तो आपको पता कैसे करना है कि इसमें कितना protein carb और fat है वह आप Google की मदद से कर सकते हैं आप किसी वीजी का यहां नाम लिखें उसके nutritional facts देखें आप उसमें protein carb fat कितना है वह पता करें और उसके हिसाब से थोड़ी ही मैनत करने के बाद आप अराम से निकाल सकते हैं कि किसी इसमें कितना protein carb fat है और अपने हिस हिसाब से इसे set कर सकते हैं तो वो जो आप इन ही का program अगर अपने हिसाब से set करेंगे तो आपके लिए वह ज्यादा beneficial होगा इस हिसाब से आप अपने दोस्तों का अराम से diet plan बना सकते हैं तो दोस्तों यह था मेरा video अगर आपको पसंद आया है तो प्लीज कोमेंट करके बत आईए मुझे पूछी मुझसे और video को लाइक करना ना बोले और ज्यादा है ज्यादा अपने दोस्तों के साथ share करें दोस्तों मैं विदा लेता हूं जैहिंद जैभारत